तो गाइज ये वाला मैच प्लेटिनम टू के बंदे के साथ है और भाई बहुत ही इंटरेस्टिंग मैच होने वाला है भाई, थोड़ा सा High Scoring भी मैच होने वाला है। और भाई मैं आपको कुछ बातें भी बताने वाला हूँ, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। तो भाई टॉस जीत के हम सबसे पहले बल्लेबाजी करने वाले हैं और देख लीजिए यहाँ पे पहली गेंद भाई फोर थर्टी वन खेला है और यहाँ पे चौका मिल गया है। दूसरी गेंद बहुत बढ़िया शॉट है, पीछे हट के भाई रूम बनाया और तब इसको चौके के लिए भेज दिया बॉल को। और चलिए देखते हैं भाई तीसरी गेंद, राधा कृष्णन को भाई इतना अच्छे से खेलना बहुत ही मुश्किल है भाई। अगर आप इनको खेले हैं तो समझ सकते हैं इनके पास कितने ज़्यादा वेरिएशन है। ऊपर से भाई ये ब्रॉन्ज प्लेयर है, इस बार बढ़िया गेंद है, यहाँ पे डॉट होगी। और भाई साहब अगली गेंद फिर से बहुत बढ़िया शॉट है, इस बार सीधे जाएगी बॉल छः रनों के लिए। अठारह रन बने हैं भाई अब तक इनके ओवर से भाई। बहुत बढ़िया शॉट है, इस बार भी गैप में बॉल है और इस बार भी चौका देके जाएगा भाई। मीडियम गेंदबाज गेंदबाजी कर रहा है, इस बार पुल किया है तगड़े अंदाज में, क्या यहाँ पे चौका, बिल्कुल चौका मिल जाएगा। इस बार भाई शमसी गेंदबाजी, गुड लेंथ पे बॉल है, क्या खतरनाक कट शॉट और सीधे बॉल चौके के लिए भाई। इस शॉट के लिए तो लाइक बनता है भाई। अब भाई बात करते हैं भाई तो कुछ बंदों का भाई इस बार फिलहाल विकेट मिलेगा यहाँ पे। तो भाई एक बंदा है भाई जो बोलते हैं कि बार बार भाई कि तुम्हारे अपोनेंट प्लेयर के पास goldshot नहीं रहता है, goldshot नहीं रहता है। सबसे पहला बात तो भाई कि तुम पूरा वीडियो नहीं देखते होगे, और भाई अगर सामने वाले के पास goldshot नहीं हो, फ्री शॉट नहीं हो, तो इसमें मैं क्या कर सकता हूँ भाई? मैं कुछ थोड़ी ना कर सकता हूँ यार, मेरे पास नहीं हो तो मैं मेरे को बोलोगे तो भाई मैं वो काम कर सकता हूँ। अब सामने वाले के पास क्या है क्या नहीं है, मैं कैसे कुछ कर सकता हूँ। और ऐसा भी नहीं है कि भाई ये फ्रेंडली मैच है कि मैं अपने जानबूझ के किसी के साथ खेल लूँगा, ऐसा तो भाई कुछ नहीं है। आपके सामने मैं मैच लगाता हूँ डी टी सी में और अच्छा प्लेयर मिलता है भाई, प्लेटिनम से ही ना भाई गेस करो कि हाँ भाई ये बंदा अच्छा खेलता है। अब भाई मैं कल हो कि आपको ब्रॉन्ज के साथ खेल के दिखा दूँ, आप क्या बोलोगे कि अरे यार क्या ब्रॉन्ज के साथ जीत गया ये वो बोलोगे। लेकिन भाई अब यहाँ पे प्लेटिनम के साथ खेलो फिर भी दिक्कत है भाई आप लोगों को, तो बताओ मैं क्या करूँ भाई। मेरे से बहुत बढ़िया बढ़िया यूट्यूबर है, बहुत अच्छा खेलते हैं, लेकिन भाई हम रेगुलर आपको वीडियो देते हैं भाई, रेगुलर किसी भी दिन भाई मैं नहीं रुकता हूँ, फिर भी ना तो उससे भाई सब्सक्राइबर मिलता है ना ही भाई कोई अच्छा से सपोर्ट करता है। कुछ भाई लोग को अगर छोड़ दे तो, तो भाई आप बताओ कि मैं क्या करूँ अब, आप खुद ही बताओ। तो भाई फिलहाल हम गेम पे ध्यान देते हैं। चौथी गेंद बढ़िया शॉट है, इस बार गैप में है और चौका मिल जाएगा आसान तरीके से। भाई सामने वाला प्लेयर कैसे खेल रहा है वो मैं थोड़े ना कंट्रोल कर सकता हूँ यार। इस बार पैरों पे बॉल लगी है और यहाँ पे सिंगल पूरा हो जाएगा आसान तरीका से। तो भाई कुल मिला के पावर प्ले के पहले ओवर से भाई इनके अच्छे खासे रन बन चुके हैं। इस बार बढ़िया शॉट है, सीधे जाएगी बॉल गैप में और यहाँ पे चौका मिल जाएगा भाई। जब बताओ भाई इतना अच्छा अच्छा शॉट उसके पास है तो भाई क्यों goldshot को खेलेगा भाई। इस बार भाई पीछे पुल करके सिंगल निकाल लिया आसान तरीके से। पैंतीस रन स्कोर हो चुके हैं भाई, तिहत्तर रनों का भाई टारगेट है, चौहत्तर रन चाहिए जीत के लिए। फिलहाल यहाँ पे एक सौ पचहत्तर खेला और सीधे हाथ में जाएंगे भाई। टाइमिंग नहीं करोगे भाई तो ये शॉट बिल्कुल मत खेलो पावर प्ले के बाद, क्योंकि वहाँ पे फील्डर रहता ही है। इस बार भाई इनका बल्ला ही नहीं चला, एक ग्लिच है भाई RC22 का। यहाँ पे बढ़िया शॉट है लेकिन टाइमिंग नहीं कर पाएंगे तो सीधे पवेलियन जाएंगे, इसमें कोई शक नहीं है। तो फिलहाल भाई देखते हैं क्या होता है। अगली गेंद मीडियम गेंदबाज को लेके आए हैं, पहली गेंद बाहर निकलती हुई भाई यहाँ बढ़िया शॉट खेलने की कोशिश, रोहित शर्मा बनना चाहते थे लेकिन यहाँ पे कैच हो गए हैं और पवेलियन जाएंगे। इस बार रिवर्स स्विंग गेंद, बढ़िया शॉट भाई, फिलहाल टाइमिंग कर दिया है और मिल गया छह रन।
इस बार अगली गेंद देखते हैं भाई, बढ़िया शॉट, छह रन। बताओ भाई इसको भाई गोल्ड शॉट की कोई जरूरत ही नहीं है भाई। अगर भाई सही टाइमिंग कर रहा है तो भाई हर एक डायरेक्शन में इसके पास अच्छा शॉट है। फिलहाल यहाँ पे टाइमिंग नहीं कर पाए हैं और कैच दे बैठे हैं। अब भाई देखते हैं आगे क्या होता है भाई। इतना मेहनत करने के बाद ना भाई कसम से बता रहे हैं, मतलब भाई रात में जब वीडियो एडिटिंग वगैरह वॉइस ओवर करके जब सोने जाओ ना भाई तो लगता है आंख में कुछ चुभ रहा है, लेकिन भाई कोई फीलिंग नहीं समझता यार। यहाँ पे बस तुम खराब हो तुम भाई, लोग पीछे पड़े रहते हैं भाई, आपके निगेटिव ही ढूंढेंगे, यही एक दिक्कत है यहाँ पे। इस बार थोड़ी सी धीमी गति की गेंद, बढ़िया शॉट था और यहाँ पे चौका मिल जाएगा। चलिए देखते हैं आखिरी ओवर, यहाँ पे जीत तो बिल्कुल नहीं सकते। फिलहाल एक और कैच और इसी के साथ भाई हमने पूरे तरह से इस मुकाबले को अपने पकड़ में कर लिया है। आखिरी गेंद यॉर्क लेंथ पे बॉल, बढ़िया शॉट लेकिन पूरे तरह से बीट हो गए हैं। और इसी के साथ हमने इस मुकाबले को बारह रनों से जीत लिया है भाई प्लेटिनम के बंदे के साथ। तो भाई वीडियो कैसी लगी है कमेंट करके जरूर बताना और कुछ भी बुरा लगा हो तो उसके लिए माफ़ कर देना। Bye bye.